नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। अगर दोस्तों आपका मान सम्मान समाज में आपको कम होता दिखाई दे रहा है तो आप नहाने के पानी में चंद्र का नंग और पीले फूल मिला करके नहाना शुरू कर दीजिए। देखिए समाज में आपकी वाह वाह होने लग जाएगी। दोस्तों शुक्रवार के दिन आप बाजरा लेकर के आइए और शनिवार के दिन से इसे कबूतरों को खिलाना शुरू कर दीजिए। देखिए आपका मान सम्मान बढ़ने लग जाएगा। दोस्तों जब बच्चे के दांत गिरना शुरू होते हैं जो तो, तो अब उसका जो पहला दांत गिरता है तो उससे आप ले लीजिए और किसी चांदी के ताबीज में मढ़वा करके आप उसके उससे गले में या अपने दाहिने हाथ में बांध करके रखिए। देखिए दोस्तों आपका मान सम्मान समाज में जोरों से बढ़ने लग जाएगा। आपके कार्यों की यदि सराहना नहीं हो रही है दोस्तों तो आपको 48 दिन तक मतलब 48 दिनों तक आपके सिरहाने के नीचे रात को सोते समय तांबे के लोटे में जल भर करके रखना है और सुबह उठ करके इसे किसी कांटे वाले वृक्ष पर चढ़ा देना है। आप देखेंगे आपके कार्यों की कैसे सराहना होने लग जाती है। आपके गले में या पैर में यदि आप काला धागा बांध करके रखते हैं दोस्तों तो उससे भी आप लोगों की नोटिस में आने लग जाते हैं। दोस्तों अगर कोई भी आपकी इच्छा विरुद्ध का कार्य हो रहा है, आप उसे नहीं रोक पा रहे हैं, तो आप आरती के समय कपूर और लौंग की भी आरती करें और जो लौंग की भस्म बन जाती है उस भस्म को आप एक पड़ीके में ले लें, छोटी सी पड़ीकी बना लें और तीन दिनों तक इसे थोड़ा-थोड़ा खा करके आपको ख़त्म कर देना है। आप देखेंगे कि जो कार्य आपकी इच्छा के विरुद्ध हो रहा था वो अब बिल्कुल बंद हो जाएगा। दोस्तों आपके घर में नमक अगर यहाँ वहाँ पड़ा है, खुला हुआ रखा है, कहीं फैल जाता है, मतलब अस्त व्यस्त या अस्त व्यस्त यहाँ वहाँ पड़ा हुआ दिखाई देता है, तो दोस्तों इससे भी आपके आपके घर में कलह होती है। घर के जो मेंबर्स हैं दोस्तों उनका मानसिक तनाव, उनके अंदर बहुत ही मानसिक तनाव आ जाता है। तो अगर ऐसी कंडीशन से आप गुजर रहे हैं तो सात रविवार दोस्तों पांच बादाम किसी भी धार्मिक स्थान पर आप चढ़ाना शुरू कर दीजिए, आपके घर का मानसिक तनाव दूर हो जाएगा। और दोस्तों मैंने पहले भी कई वीडियोस में शेयर किया है कि कई लोगों की यहाँ वहाँ थूकने की आदत होती है दोस्तों, इससे भी राहु खराब होते हैं। यहाँ वहाँ मत थूकिए, जब भी आपको थूकना है वॉश बेसिन का ही यूज़ करिए, वरना आपका मान सम्मान घटने लग जाता है। दोस्तों आपके घर में दक्षिण दिशा में लाल फूल हम लाल फूल का वृक्ष हमेशा लगा करके रखें कि इसमें फूल बारह महीने आते रहे। अगर कोई वृक्ष सूख जाता है तो दूसरा वृक्ष लगा लीजिए, जिससे आपकी जो शत्रुओं की शक्ति है वो हमेशा ही कम रहती है और आपका जो मान सम्मान है दोस्तों वो सदैव बढ़ा हुआ रहता है। दोस्तों बिस्तर जिस पर आप आराम करते हैं, सोते हैं, उसे भी कभी अस्त व्यस्त ना रखें। उसे हमेशा एकदम नीट एंड क्लीन, एकदम नीट होना चाहिए, साफ सुथरा और क्लीन, एकदम टाइटली बिछा हुआ होना चाहिए, नहीं तो इससे भी चिड़चिड़ापन आ जाता है दोस्तों, राहु खराब होते हैं।
और दोस्तों, जब आप सुबह सो कर के उठते हैं तो कम से कम आधा घंटा मतलब थर्टी मिनट्स आप शीशे की तरफ अपने अपना मुंह मत करिए, मतलब अपना मुंह ना देखें, ये अच्छा शुकन नहीं होता है। दोस्तों, अगर आप पर कोई कलंक लगा रहा है तो आपको पांच बुधवार कोयले को रात को सात बजे के बाद आपको अपने सिर से सात बार उतार लेना है और गणपति का ध्यान करते हुए इसे दक्षिण दिशा में फेंक देना है। दोस्तों, ये कार्य आपको पांच बुधवार लगातार करते रहना है। और दोस्तों, दुर्गा सप्तशती के सातवें और बारहवें अध्याय का सतत पठन करने से भी आपके समाज में मान सम्मान में वृद्धि होने लग जाती है दोस्तों। और जो भी अगर आप किसी वाद विवाद में फंसे हुए हैं तो पलंग के नीचे जहां आप सोते हैं वहां पर तांबे के लोटे में पानी रखिए और सुबह उस जल को घर से बाहर आपको फेंक देना है। आप देखेंगे वाद विवाद में भी शांति हो जाएगी। और समाज में आप इतना छोटा सा काम करके देखिए दोस्तों, आप देखेंगे आपकी कैसी वाह वाह होती है। अगर दोस्तों आपको मेरी जानकारी अच्छी लगती है तो आप मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, मेरी वीडियोस को शेयर करें। जय श्री कृष्णा।